हेलो फ्रेंट्स वल्कम बग तो माई यूट्यूब चैनल अपना डोक्तर संजय आज में रिबी जने जा रहा हूं अस्ट्रमाइड्स वाइल के बारे में यह एक आयरुवेदिक तेल होती है और इसका उपियोग लिंग में तेढ़ापन छोटापन चिकड़ापन और पतलाप को ठीक करने के लिए इसका उपियोग किया जाता है या स्रीप मर्दों के लिए बनाया गया है इसका इसमाल वरते नहीं कर सकती है यह एक आयरुवेदिक जड़ी बुटियों से तियार किया हुआ तेल है जिसका सेवन करने से श्रीप हाइदे ही फाइदे मिलते है सतावरी असदंदा लोंग जाइख्वाल बहुत ही परकार के हर्बल अंटेंट इसमें डाले गये हैं जो की बहुत अधिक परभावी बनाया है अस्ट्वर्माइड ओएल का उपियोग बहुत से कारणों में किया जाता है अस्ट्वन की कारण से बहुत व्यक्ति के लिंग की नसे कमजोर हो जाती है बेकार हो जाती है चिकूर जाती है बेजान हो जाती है तो उसको यह ठीक करती है अगर किसी व्यक्ति के लिंग छोटा हो तो उसको भी बढ़ाने के काम में आत और अगर किसी बेक्टी के लिंग में पनाव ना आता हो और वो बहुत ही ज़्यादा प्रैसान रहते हैं तो उसको भी या स्टोर्माइट वाइल जड़ से उखाड़ के ठेगे शिग्रपतन की समिश्यां वाले बेक्टी भी इस वाइल का यूज कर सकते हैं इसे लगातार एक महने तक यूज करें तभी आपको फाइदे मिलेगे लिंग से जितनी भी जुड़ी समय स्याई हैं हो आपको धिरे-धिरे ठीक कर देगे इस्ट्रमाइड एक आयरबेडिक तेल है इसका लगाने से किसी भी परकार आपको साइड फेक्ट नहीं देखे जाएंगे एस्ट्रमाइड ओयल एक पहत्री ओयल इसका सेवन करने से आपको बहुत ही फाइदे मिलेंगे सेक्स से 10-15 मिनट पहले तीन से चार बुंदे ले और लिंग को अच्छी तरह से मसाज करें और तेल को धिंगने दे आधे घंटे के बाद इसे कोटें से साप कर ले उसके बाद आप अराम से सेक्स कर सकते हैं इससे क्या होगा कि आपका लिंग की जो नसे हैं वो सुन हो जा करता है और सेक्स करते समय सेक्स की टाइमिंग बहुत हुजादा बढ़ जाती हो और आप ले सकते हैं शिक्रपतन की समझ्चा को यह जड़ से ठीक कर देगी आज कर बहुत से ब्यक्ती गल्ती करते हैं कम उमर में हाथ मिधून करने के कारण से लिंग की नस्य को बेकार कर द आता लिंग से पूल जाता है तो इन सारी समझ्चा जो भी आएगा तो इस्टोन मैट ऑइल के प्योग से आपका यह सारी समझ्चा ही ठीक हो जाएगी अगर आप मेरे वीडियो को देखते हैं पसंद करते हैं मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करने कमेंट करने ना गल्गाइब करते हैं